हेलो दोस्तों, हमारे पास आ चुका है कक्षा सात का जो पेपर है आपका गणित का वार्षिक परीक्षा के लिए, तो फटाफट से देख लीजिए। एक एक प्रश्न आपके लिए बहुत कीमती है। यहाँ पर आपको रोल नंबर लिखना है, रोल नंबर के बिना आपकी कॉपी चेक नहीं होगी, इसलिए रोल नंबर जरूर लिखें और एक भी प्रश्न को छोड़ना नहीं है। अगर आपको फॉर्मूला आता है तो फॉर्मूला लिख के आए, लेकिन प्रश्न को छोड़कर बिल्कुल नहीं आए। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें। अब देखते हैं पहले नंबर का क्वेश्चन। पहला है आपका तीन पे पावर चार में आप भाग देंगे तीन पे पावर दो का, तो क्या बचेगा? तीन पे पावर दो बचेगी। और तीन पे पावर दो का मान कितना होता है? तीन पे पावर दो का मान होता है नौ। आपका उत्तर रहेगा ऑप्शन नंबर ब नौ। नेक्स्ट है, यदि x बराबर तीन है तो पाँच एक्स प्लस तीन का मान क्या होगा? तो इस समीकरण को हम जीरो के बराबर रखेंगे, x की जगह तीन रखेंगे, x की जगह तीन रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा पंद्रह, और पंद्रह प्लस तीन कितना हो जाएगा? पंद्रह प्लस तीन आपका हो जाएगा अठारह। ऑप्शन नंबर द आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर तीन, वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र। सारे सूत्र याद रखने हैं आपको, एक भी फॉर्मूले को छोड़ना नहीं है। सभी सूत्रों को एक पेज पर अलग लिख लें और याद कर लें। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? वृत्त का क्षेत्रफल होता है pi r square. Option number A आपका सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट है चार परसेंट का मान क्या होगा? तो प्रतिशत होता है, प्रतिशत का चिन्ह, उसका मतलब क्या होता है? एक बटा सौ। तो ये क्या होगा? चार बटा सौ। तो चार बटा सौ, इसको क्या लिखेंगे हम? Point zero zero, sorry point zero four, point zero four देखिए ऑप्शन नंबर ब में है। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या पाँच, एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? ये हमेशा एक सौ अस्सी डिग्री रहेगा। अब है आपके रिक्त स्थान, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है आपको। इनको देखने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट पीडीएफ वगैरह टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए। और इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven eight double seven eight nine double six four eight. कोई भी दिक्कत रहने पर मैसेज करना है, कॉल कोई भी नहीं करेगा। तो प्रश्न है दो में आपसे पहला पूछा है, एक घनाभ का आकार कैसा होता है? कोण दो व कोण चार संगत कोण हो तो दोनों कोण आपस में कैसे होंगे? नेक्स्ट है, समकोण त्रिभुज में समकोण के सामने की भुजा को क्या कहते हैं? तो सभी को पता है क्या कहते हैं, कर्ण कहते हैं। नेक्स्ट है, दो सर्वांगसम त्रिभुजों का क्षेत्रफल क्या होता है? नेक्स्ट है, एक बटा तीन का प्रतिशत मान क्या होगा? तो एक बटा तीन का प्रतिशत मान क्या होगा? तैंतीस पॉइंट तैंतीस।
नेक्स्ट है प्रश्न संख्या तीन, सत्य असत्य बताना है आपको, कौन सा कथन सत्य और कौन सा असत्य। तो पहला है सरल समीकरण के हलों की संख्या एक से अधिक हो सकती है, गलत है। नेक्स्ट है पैंसठ डिग्री का संपूरक कोण कितना होता है, संपूरक कोण कितना होगा पच्चीस डिग्री, लेकिन यहाँ कितना दे रखा है पंद्रह डिग्री, तो ये क्या है असत्य है, ये दोनों असत्य। नेक्स्ट प्रश्न है पाइथागोरस प्रमेय को समकोण त्रिभुज पर लागू किया जा सकता है, बिल्कुल सत्य है। नेक्स्ट है आठ पे पावर दो और दो पे पावर आठ में आठ पे पावर दो का मान अधिक होता है, तो आठ पे पावर दो का मान क्या हुआ आठ इंटू आठ यानी कि चौंसठ। दो पावर आठ का क्या आ, मतलब हुआ दो इंटू दो इंटू दो, इसी प्रकार दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, तो ये कितना होता है, ये हो गया आपका सोलह, और ये कितना होगा सोलह। अब सोलह इंटू सोलह करेंगे आप तो क्या बनते हैं दो सौ छप्पन। तो बड़ा कौन सा हुआ, बड़ा हुआ आपका दो पे पावर आठ, तो ये क्या हुआ असत्य है। नेक्स्ट है प्रतिशत का अर्थ है प्रति एक सौ, ये बिल्कुल सत्य है। नेक्स्ट है लघु उत्तरीय प्रश्न, नौ सही दो बटा तीन का पाँच बटा आठ ज्ञात कीजिए। पहले तो नौ सही दो बटा तीन को सही करिए, भिन्न रूप में लिखिए, क्योंकि ये मिश्र भिन्न है, तो इसको लिखेंगे तो कैसे आएगा उनतीस बटा तीन, उनतीस बटा तीन। अब इसका आपको क्या करना है, इसका पाँच बटा आठ ज्ञात कीजिए, तो इसका पाँच बटा आठ क्या होगा, ये देखिए इसको गुणा कर लीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। एक किग्रा का पिचहत्तर परसेंट कितना होता है, तो एक किग्रा में कितने ग्राम होते हैं, एक किग्रा में आपके होते हैं एक हज़ार ग्राम, तो एक किग्राम हो गया आपके एक हज़ार ग्राम, एक हज़ार ग्राम का पिचहत्तर परसेंट, तो पिचहत्तर बटा सौ, ये देखिए दो जीरो से दो जीरो कट गई, आपका क्या आया सात सौ पचास ग्राम, तो आपका उत्तर रहेगा सात सौ पचास ग्राम। नेक्स्ट है सत्ताईस into x square y cube को विस्तृत रूप में लिखिए, तो इसको विस्तृत रूप में लिखना है आपको। नेक्स्ट है पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो वृत्त का क्षेत्रफल अभी आपको बताया था क्या होता है पाई आर स्क्वायर, उसमें आर की जगह रखना है आपको पाँच। नेक्स्ट है पाँच नंबर, एक नगर में तीस परसेंट महिलाएँ हैं, चालीस परसेंट पुरुष हैं तथा शेष बच्चे हैं, तो बच्चे कितने बचे तीस परसेंट, तो बच्चों का प्रतिशत कितना है, तो टोटल परसेंट कितना होता है सौ, तो सौ में से तीस प्लस चालीस यानी कि सत्तर घटा देंगे, सौ में से सत्तर गए तो तीस परसेंट आपके बच्चे। प्रश्न संख्या छः है, एक त्रिभुज के दो कोण तीस डिग्री तथा अस्सी डिग्री है, इस त्रिभुज का तीसरा कोण क्या होगा। अभी आपको बताया था त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक सौ अस्सी में से आप इन दोनों को घटा देंगे, इन दोनों का योग कितना है एक सौ दस, तो एक सौ अस्सी में से एक सौ दस गए तो कितने बचे सत्तर डिग्री। पाँच नंबर प्रश्न है, पंद्रह रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से एक पॉइंट छः मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार टेबल की ऊपरी सतह पर पॉलिश कराने का व्यय ज्ञात करिए। फॉर्मूला लगाना है और आपका उत्तर आ जाएगा। छः नंबर है, निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए।
तो बहुलक ज्ञात कर लीजिए इसका। नेक्स्ट है सात नंबर, सरल रूप करना है तो पाँच पे पावर दो पे पावर तीन, तो ये कितना हो जाएगा? पाँच पावर छः, पाँच पावर छः इंटू पाँच पावर चार, ये कितना हो जाएगा? पाँच पावर दस। पाँच पे पावर दस में आप पाँच पे पावर सात का भाग देंगे तो आपका बचेगा पाँच पे पावर तीन, तो पाँच पे पावर तीन का मान होता है एक सौ पच्चीस, तो आपका उत्तर रहेगा एक सौ पच्चीस। नेक्स्ट है प्रश्न संख्या आठ, किसी त्रिभुज में एक बाह्य कोण की माप कितनी है? ये आपकी माप हो गई सत्तर। तो एक ही रेखा पर बने कोण कितने होते हैं? एक सौ अस्सी डिग्री होते हैं। तो ये सत्तर है, तो अंदर का कोण कितना हुआ? अंदर का आपका हो गया एक सौ अस्सी डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री हो गया। अब एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? एक सौ अस्सी डिग्री। तो ये देखिए त्रिभुज के दो कोण आपको पता लग गए, एक सौ दस में आप जोड़ेंगे पच्चीस, कितना हुआ? ये आपका हो गया एक सौ पैंतीस। और तीनों कोणों का माप कितना होना होता है? एक सौ अस्सी डिग्री। तो एक सौ अस्सी में से एक सौ पैंतीस घटा देंगे, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ पैंतीस, तो ये आपका कितना आया? ये आपका आया पैंतालीस डिग्री आपका उत्तर रहेगा। तो आपका जो इसका मान रहेगा वह रहेगा पैंतालीस डिग्री, ये आपका उत्तर है। नेक्स्ट है नौ नंबर, तीन क्रमागत संख्याओं का योग इक्यासी है, संख्याएं ज्ञात कीजिए। तीन क्रमागत यानी कि तीन लगातार संख्याएं, तो एक संख्या हमारी x है, तो दूसरी क्या होगी? X प्लस वन, और तीसरी क्या होगी? X प्लस टू। हम प्लस इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि योग दे रखा है यहाँ पे, तीन क्रमागत संख्याओं का योग, तो एक संख्या ये रही, दूसरी x प्लस वन और तीसरी x प्लस टू, इन तीनों का योग आपका होता है इक्यासी। तो ये क्या हुआ? थ्री एक्स प्लस थ्री बराबर इक्यासी। तो थ्री एक्स कितना बचा आपका? थ्री एक्स बचा आपका सेवेंटी एट। एक्स कितना है? सेवेंटी एट बटा थ्री, तो ये आ गया आ गया ट्वेंटी सिक्स। तो आपकी संख्याएं क्या है? ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी एट, क्योंकि एक में आपने वन जोड़ रखा है एक एक्स के अंदर और एक एक्स में टू जोड़ रखा है, तो एक में वन जोड़ेंगे तो ट्वेंटी सेवन, टू जोड़ेंगे तो ट्वेंटी एट आपका उत्तर रहेगा। तो आपके उत्तर रहेंगे छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस आपकी क्रमागत संख्या है। अब इन तीनों को आप जोड़ के देख लीजिए, आपका उत्तर इक्यासी आना चाहिए। ये उत्तर चेक करने का तरीका है, अगर तीनों का योग इक्यासी आ रहा है तो आपका उत्तर एकदम सही है। तो ये थे सारे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। तो सभी प्रश्नों को देख लें, अपने दोस्तों को बता दें, शेयर कर दें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.